So the next situation that we are about to learn is conversion of capital asset into stock in trade. And this is one of the deadliest combination of PGBP chapter and cap gain chapter. यहाँ पे दो चैप्टर का कॉम्बिनेशन होता है, PGBP and capital gain, ठीक है ना। <clears throat> तो इमेजिन करो, इमेजिन क्या करना बता ही देता हूं। आप इमेजिन करो कि आपके घर में बहुत सारा ज्वेलरी पड़ा हुआ है, ठीक है ना, बहुत सारा, एक बकेट भर के ज्वेलरी पड़ा हुआ है, बहुत पुराना ज्वेलरी है, अभी कोई पहनेगा नहीं, नेकलेस है, बैंगल्स है, पुराने स्टाइल के, मतलब दादाजी वगैरह के या दादी के या उनसे भी पहले, बहुत पुराना ज्वेलरी है, पकड़ लो एक सौ किलो का है ये, गोल्ड वगैरह है, हंड्रेड किलो का ज्वेलरी है। Is it a personal movable asset? जल्दी बताओ, क्या ये पर्सनल मूवेबल असेट है? घर में आपके इतना सारा ज्वेलरी पड़ा है, आप इसके मालिक हो आज। Is it a personal movable asset?
Yes.
Yes, it is personal movable asset. लेकिन पर्सनल मूवेबल असेट होने के बाद भी it is covered by exception, no? D J साप, drawing, jewellery, sculpture, archaeological collection, artwork and painting, तो ये कैपिटल असेट तो होता ही है। पर्सनल है, मूवेबल है, फिर भी कैपिटल असेट है। हाँ सर, कैपिटल असेट है। और क्योंकि ये कैपिटल असेट है और आपको पता है हंड्रेड केजी का ये गोल्ड है, <clears throat> बाप रे इतना ज्यादा प्राइस अगर आप सेल करोगे तो वो जाने दो, अप्रोक्सीमेट प्राइस निकालते कुछ तो, क्योंकि एग्जाम्पल ही लेना है। अगर आप इसको सेल करने जाओगे, क्योंकि इसमें अलग अलग डायमंड वगैरह बहुत कुछ है, प्लाटिनम मिक्स है सब कुछ, ठीक है ना, तो स्टैंडर्ड प्राइस हम निकाल नहीं सकते। लेकिन आपने किसी से वैल्यूएशन करा के लिया और आपको पता चला कि कम से कम, कम से कम ये कम से कम 500 लाख रुपीस के लिए जाएगा, ठीक है ना, उससे भी ज्यादा के लिए जा सकता है, लेकिन कम से कम मैं बता रहा हूँ 500 लाख के लिए जाएगा। 500 लाख के लिए जाएगा तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन, और आपने इसका सारा बिल वगैरह निकाला, पूरा बिल बुक वगैरह निकाला, फेयर मार्केट वैल्यू ले लिया, वन फोर टू थाउजेंड वन का जो भी करना है कर लिया। आपको पता चला कि index cost of acquisition minus हो होके मैक्सिमम 50 लाख माइनस होगा, उससे ज्यादा माइनस नहीं होगा, तो 450 लाख टैक्सेबल होगा। 450 लाख का 20% अगर मैं लेता हूं, बाप रे, खाली capital gain tax, long term capital gain, ठीक है ना, या तो कैपिटल गेन 450 आता है समझो, 450 लाख का कैपिटल गेन आता है, 450 लाख का कैपिटल गेन, उसका बीस टक्का भी अगर आप मारते हो तो यार ये 90 लाख के आसपास होता है। बोलो 90 लाख का टैक्स भरने का ताकत है क्या अपने में?
<clears throat> नहीं सर, नहीं नहीं, tax इतना नहीं भरेंगे, भले इतना पैसा कमाए tax नहीं भरेंगे।
नहीं।
Tax भरना ही होता तो tax लॉ इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं होता ना, सारे लोग अगर tax भरते ही तो लॉ कॉम्प्लिकेटेड नहीं होता, law would have been very easy. तो सर इसका क्या करें अभी हम लोग? तो इसके लिए आपको ना मैं एक आइडिया बताता है। तुम बताओ जो पांच हेड ऑफ इनकम है हमारे, ठीक है ना, income from salary, income from house property, PGBP, capital gain and IFOS. Under which chapter you are having expertise of evading tax? बताओ ना, इजीली tax इवेजन कहाँ हो सकता है? सैलरी में हो सकता है, हाउस प्रॉपर्टी में हो सकता है, पीजीबीपी में हो सकता है, कैपिटल गेन में हो सकता है, आईएफओएस। ऐसा कौन सा हेड है जहां पे एक कॉमर्स के एक्सपर्ट पर्सन को स्कोप मिलता है कुछ प्लस माइनस करने का, जहां पे tax ऑटोमेटिकली कम होता है? कौन से हेड में ये ताकत है? इनफैक्ट कौन से हेड में सबसे ज्यादा tax की चोरी होती है?
PGBP.
सर ऑब्वियसली पीजीबीपी। क्यों? क्योंकि सैलरी में दो ही डिडक्शन मिलते भैया, स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हजार का, प्रोफेशन tax. ये हमारे बाजू में एक हरामखोर है, हमेशा ना ये गाड़ी का ये हॉर्न बजाता है, पता नहीं क्यों बजाता है, खुद की गाड़ी का ऐसा हॉर्न लगाया है। तो इनकम फ्रॉम सैलरी में दो ही डिडक्शन है, इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी में दो ही डिडक्शन है, thirty percent standard deduction, thirty percent standard deduction है और म्यूनिसिपल tax का डिडक्शन मिलता है और इंटरेस्ट ऑन बोरोड फंड का दो तीन डिडक्शन ही मिलते हैं। कैपिटल गेन में भी ट्रांसफर एक्सपेंस है, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है, कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट है। आईएफओएस में भी छोटे मोटे डिडक्शन मिलते हैं। पीजीबीपी एक ऐसा चैप्टर है जहां पे दुनिया भर के डिडक्शन मिलते हैं, अनलिमिटेड इनफाइनाइट डिडक्शंस मिलते हैं। ये हमारी बात हो चुकी है। Depreciation, travelling expense, advertisement, staff welfare, electricity, दुनिया भर की एक्सपेंस आप यहाँ पे कर, क्लेम कर सकते हो। और यहाँ पे प्रॉफिट को इजीली मैनेज किया जाता है, इजीली मैनेज किया जाता है प्रॉफिट को। This is the beauty of PGBP head, ठीक है। तो आपने सोचा कि काश, आपने सोचा, सोच पे सब कुछ यहाँ पे, यहाँ पे आपने सोचा कि काश ये जो मेरे लिए कैपिटल एसेट है, ये जो बकेट भर के सौ किलो का सोना है या ज्वेलरी है, ये जो मेरे लिए कैपिटल एसेट है, काश मेरे लिए ये स्टॉक इन ट्रेड होता। ये क्या होता? स्टॉक इन ट्रेड होता। काश ये मेरे लिए क्या होता? स्टॉक इन ट्रेड होता, तो मेरा असेसमेंट पीजीबीपी हेड में होता, और मेरा असेसमेंट पीजीबीपी हेड में अगर होता तो मैं प्रॉफिट को इजीली मैनेज कर लेता। ऐसा आपने सोचा।
थॉट प्रोसेस है। जिस मोमेंट पे आपने ये सोचा, उस मोमेंट पे आपको एक आइडिया आया कि बिजनेस चालू करने के लिए क्या करना पड़ता है। बिजनेस चालू, एक प्रोप्राइटरशिप को बिजनेस चालू करने के लिए क्या करना पड़ता है मुझे बताओ ना। आप एक प्रोप्राइटर हो, कल आप सोचते हो कि आपको एक दुकान चालू करनी है, तो आपको क्या करना पड़ता है? मेरी सीए फर्म है, मुझे जब सीए प्रैक्टिस में आना था तो मुझे क्या करना पड़ा था? नहीं, कैपिटल वगैरह सब कुछ है ना, पैसा है, तुम ज्वेलरी का बिजनेस करने का सोच रहे हो, तुम्हारे पास दुनिया भर का ज्वेलरी है, तो कैपिटल का क्या करोगे? ज्वेलरी का बिजनेस घर से भी चालू हो सकता है ना, ज्वेलरी सेल का बिजनेस, तो दुकान विकान लेने की जरूरत है नहीं। हाँ, बड़ा करेंगे तब ले लेंगे, लेकिन अभी फिलहाल क्या करोगे आप? आपको जाना है, एक बैनर लेकर आना है ना। अरे बैनर ही तो लेकर आना है एक। देखिए नहीं क्या छोटे मोटे दुकान होते, घर से रन होते। एक फाइव हंड्रेड रुपीज का आपने इन्वेस्टमेंट किया, एक बैनर लेकर आ गए और बैनर पे आपने नाम लिख दिया आरपी ज्वेलर्स। हम्म, आरपी ज्वेलर्स करके आपने एक बैनर बना के लाया, फाइव हंड्रेड रुपीज का इन्वेस्टमेंट। आपको नहीं लग रहा आपके फाइव हंड्रेड रुपीज के इन्वेस्टमेंट की वजह से ये आपके घर में जो कैपिटल एसेट पड़े हुए थे वो स्टॉक इन ट्रेड हो गए? आपने गोल्ड को टच नहीं किया, गोल्ड वैसे ही है, पहले वो गोल्ड था, अभी भी वो गोल्ड ही है, लेकिन थॉट प्रोसेस में चेंज हो गया भाई आपके। जिस दिन आपका ये थॉट प्रोसेस चेंज हुआ उस दिन आप अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स में एक जर्नल एंट्री भी मारोगे, मारोगे कि नहीं? अरे बैलेंस शीट बनाओगे ना, बिजनेस चालू किया तो बैलेंस शीट बनेगी कि नहीं भाई? एक जर्नल एंट्री पास हो जाएगी, कैपिटल अकाउंट क्रेडिट होगा और असेट अकाउंट या stock in trade account debit हो जाएगा।
हाँ।
आपके बुक में स्टॉक इन ट्रेड आ गया भाई, 500 लाख के मार्केट वैल्यू का स्टॉक इन ट्रेड बुक में आ गया, आपका कैपिटल 500 लाख का बन गया। ये ब-, ये बहुत बढ़िया बात। ये जिस दिन तुम्हारा थॉट चेंज हुआ, तुमने बेचा क्या एक्चुअली कैपिटल एसेट? अभी तक एक रुपए का भी बेचा है क्या माल? हाँ नहीं। तो जिस दिन ये चेंज इन थॉट हुआ, क्या हुआ? चेंज इन थॉट, उस दिन गवर्नमेंट टैक्स करता है कैपिटल गेन में, ये चोरी रोकने के लिए। ये चेंज इन थॉट को गवर्नमेंट ने टैक्स किया। किसने बोला कैपिटल एसेट सेल होता है तो ही कैपिटल गेन लगता है? तुम्हारा सोच बदलो तभी भी ये टैक्सेबल हो जाता है। मैंने क्या बोला समझा आप लोगों को? अरे चेंज इन थॉट को गवर्नमेंट ने टैक्स करके रखा है, देखो ना क्लियरली लिखा हुआ है, conversion of, conversion of capital asset into stock in trade. कोई केमिकल प्रोसेस वगैरह करके कन्वर्ट नहीं किया है। मैं उसको कैपिटल एसेट की तरह देख रहा था, अभी मैं उसको स्टॉक इन ट्रेड की तरह देख रहा हूं, खत्म। मेरा जस्ट विजन चेंज किया मैंने, मैंने थॉट प्रोसेस चेंज किया, बुक्स में एक एंट्री मार दी बस। जिस दिन ये एंट्री तुमने मारी उस दिन से ये टैक्सेबल हो गया उस दिन। लेकिन, लेकिन फिर गवर्नमेंट ने सोचा यार इस दिन तो हमने इसको टैक्सेबल तो करके रख दिया, लेकिन बेचारा टैक्स भरेगा कैसे?
जो असेसी हो tax कैसे भरेगा? पैसे कहाँ है उसके पास? पैसे है क्या उसके पास? जर्नल एंट्री मारने से पैसे नहीं आता, तो पैसे कब मिलेंगे इसको?
नहीं।
दुकान खोल के रख दिया, अभी स्टॉक लगा के रखा है दुकान में, हम्म, पैसे कब आएंगे? जब एक्चुअल में सेल्स होगा। तो उन्होंने tax लाइबिलिटी को पोस्टपोन किया। क्या किया?
पोस्टपोन।
पोस्टपोन किया। कब पोस्टपोन किया सर? डेफर्ड कब किया? Actual sales of stock in trade का जब एक्चुअल सेल होगा उस ईयर में tax भरना। तो आपको नहीं लग रहा अभी हो क्या रहा है? पहले ओरिजिनली आपका कैपिटल असेट था, फिर उसको आपने कन्वर्ट किया स्टॉक इन ट्रेड में, और जब स्टॉक इन ट्रेड को बेचोगे एक्चुअल में, ये जब सोल्ड होगा तो अभी दो कांड होने वाले हैं यहाँ पे। एक तो जब कन्वर्जन हुआ था तो यहाँ पे कैपिटल असेट, जब कन्वर्जन हुआ था तो कैपिटल असेट था प्लस ट्रांसफर था, दो बातें थी, कैपिटल असेट था ट्रांसफर था, तो कैपिटल गेन चैप्टर हिट हो गया। और जब स्टॉक इन ट्रेड बेचते हो तो पीजीबीपी लगता है। हेलो, सिंपल ना यार, कैपिटल असेट ट्रांसफर हो गया, कैपिटल गेन लगेगा, स्टॉक इन ट्रेड बेचोगे पीजीबीपी लगेगा, तो डबल टैक्सेशन नहीं होना चाहिए ना। दो हेड में tax होगा लेकिन डबल टैक्सेशन नहीं होना चाहिए। डबल tax कितनी बार पढ़ा है आपको अभी तक मैंने डबल टैक्सेशन का, हम्म, गिफ्ट के केस में पढ़ाया, इसॉप के केस में पढ़ाया, अभी थर्ड टाइम पढ़ा रहा हूं कि capital gain chapter take care करता है कि डबल टैक्सेशन ना हो। सर डबल टैक्सेशन क्यों होगा? एक शॉर्ट टर्म असेट का मैं आपको एग्जांपल देता हूं। दस लाख को पकड़ लो, आपने असेट लिया था, फिर आपने उसको कन्वर्ट किया स्टॉक इन ट्रेड में, जब market value, fair market value उसका अठारह लाख रुपया था, ठीक है ना, फेयर मार्केट वैल्यू अठारह लाख रुपया था, और एक्चुअल में आपने बाईस लाख में सेल किया, सेलिंग प्राइस उसका बाईस लाख रुपया था, ठीक है। तो अभी यहाँ पे कैपिटल गेन में जब कंप्यूटेशन होगा तो full face value of consideration is equal to fair market value, fair market value अठारह लाख रुपया लेंगे, माइनस कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन करेंगे, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन उसका दस लाख रुपया है, तो कैपिटल गेन चैप्टर में एट लाख रुपीज ही tax होगा। तो पीजीबीपी चैप्टर में कितना tax होगा? अब पीजीबीपी चैप्टर में तुमने ओरिजिनल कॉस्ट माइनस किया, दस लाख रुपया माइनस किया तो गड़बड़ हो गई, तो पीजीबीपी में बारह लाख रुपया टैक्सेबल हो जाएगा। इतना गेन हुआ भी है क्या आप लोगों को? अरे यहाँ पे बारह लाख रुपया टैक्सेबल होगा, यहाँ पे आठ लाख, मतलब टोटल ट्वेंटी लाख टैक्सेबल हो गया। इतना गेन हुआ भी है क्या? अपने कैश फ्लो मेथड मैंने आपको क्या सिखाया था?
नहीं।
कैश इनफ्लो देखो, <clears throat> कैश इनफ्लो कितना आया है वो देखो सर, कैश इनफ्लो कितना आया है?
नहीं हुआ।
कैश इनफ्लो आया ट्वेंटी टू, कैश आउटफ्लो कितना हुआ था? कैश आउटफ्लो कितना हुआ था? टेन लाख रुपीस का। तो एक्चुअल में गेन कितने का है? कैश गेन कितना है? बारह लाख रुपए का। यहाँ पे बीस लाख रुपए के ऊपर tax भरोगे क्या तुम लोग?
हम्म, नहीं। तो क्या गड़बड़ हो रहा है सर? गड़बड़ ये हो रहा है कि ये पीजीबीपी जो है ना, ये कॉस्ट ना एक्चुअल कॉस्ट को ले रहा है। तो हमने पीजीबीपी को बोला साहब आप एक्चुअल कॉस्ट माइनस मत करो, आप डीम्ड कॉस्ट माइनस करो, आप डीम्ड कॉस्ट माइनस करो। और सर डीम, डीम्ड कॉस्ट क्या, जिस वैल्यू पे कैपिटल गेन चैप्टर ने क्या गेन कंप्यूट किया वो आपका deemed cost, fair market value को आप डीम्ड कॉस्ट ले लेना। और यहाँ से जब मैं 18 लाख रुपीज माइनस करूँगा तो मेरा कैपिटल गेन आ जाएगा फोर, सॉरी पीजीबीपी आ जाएगा 4 लाख रुपीज। 4 लाख रुपीज आना चाहिए था ना। अब 8 प्लस 4 12 हो जाता है तो कैश गेन और कैपिटल गेन मैच हो जाता है। बोलो क्लियर है?
यस।
तो ये तो मैंने जनरल एग्जांपल दिया, मैंने बुक में भी लिख के आपको एक एग्जांपल दिया, तो आपको लिखने की कोई जरूरत नहीं है, आपका टाइम बचा रहा हूं मैं। देखो <clears throat> तो पहले तो ऊपर का देख लो सर, कन्वर्जन टैक्सेबल होगा तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या लेंगे? कन्वर्जन हुआ है ना, सेल तो हुआ नहीं है, तो fair market value as on date of conversion आपको फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन लेना पड़ता है कैपिटल गेन चैप्टर में। सर लेकिन ये टैक्स भरना कब है गवर्नमेंट को? Year of sale of stock in trade. और प्रोपोर्शनेटली बिका तो सर खाली 20% ही करंट ईयर में बेचा तो खाली 20% करंट ईयर में टैक्स होगा, 80% बेचोगे तो 80% टैक्स होगा, 50% बेचोगे तो 50% टैक्स होगा। जितना स्टॉक आपने बेचा उतना ही कैपिटल गेन टैक्सेबल होता है, तो कैपिटल गेन निकाल के रखना पड़ता है, फिर अलग-अलग ईयर में भी ये टैक्स हो सकता है। सर इसको हमने नोट 3 लगा के रखा है, नोट 3 की नोट 3 में जाके पढ़ेंगे फटाफट। ये देखो सेक्शन 45 सबसेक्शन 2, ये सीसीडीएस का भाई है ना, सीसीडीएस है तो यहाँ पे संभाल के रहना होता है, राइट।
हाँ।
मैंने आपको पीजीबीपी चैप्टर, पीजीबीपी नहीं सॉरी टीडीएस चैप्टर में कैसे पढ़ा के रखा है। अगर आपके 194 अचीज के सेक्शन आएँगे ए सी एच आई जे, तो संभाल के अपने को काम करना होता है। वैसे यहाँ पे सीसीडीएस एग्जाम में आता है तो थोड़ा कंसर्न रहना होता है। तो सर ये कन्वर्जन वाला है, ठीक है, conversion of capital asset into stock in trade, ये चेंज इन थॉट को टैक्स कर रहे हैं भाई साहब, ठीक है ना। तो 17-18 में एक गोल्ड लिया हुआ है, कैपिटल एसेट मेरा गोल्ड है, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन 1 लाख है, पीरियड ऑफ होल्डिंग इसका लेस देन 36 मंथ है। गोल्ड है ना 36 मंथ में लॉन्ग टर्म होता है, तो 18-19 में ही इसका कन्वर्जन हो गया। अब 2021 तक इसका पीरियड ऑफ होल्डिंग नहीं काउंट कर सकते, क्योंकि पीरियड ऑफ होल्डिंग तब तक काउंट किया जाता है जब तक कैपिटल एसेट आपके पास एज अ कैपिटल एसेट है। कैपिटल एसेट एक बार स्टॉक इन ट्रेड हो गया तो उसका चैप्टर चेंज हो गया, तो एक्चुअली आपने सेल किया 2021 में, लेकिन वहाँ तक अब हम लोग काउंट नहीं करते, हम पीरियड ऑफ होल्डिंग 18-19 तक ही काउंट करेंगे। तो 17-18 से लेके 18-19 तक तो खाली एक डेढ़ साल होता है, तो सर उसमें सर ना आप ये नहीं कर सकते, लॉन्ग टर्म नहीं है, शॉर्ट टर्म है। फिर आपने एक्चुअल में 2021 में टैक्स किया, मुझे बताओ गवर्नमेंट को मुझे टैक्स कब देना है, कौन से ईयर में कर देना है, 17 18, 18 19 की 2021, कौन से प्रीवियस ईयर को टैक्स देना है मुझे गवर्नमेंट?
गवर्नमेंट को मैं tax एक्चुअल में कौन से ईयर में दूंगा? 17 18, 18 19 की 2021?
Twenty twenty one.
2021 में सर। ऐसे क्या कर रहे हो? यस, लेकिन कन्वर्जन 18 19 में हुआ था, तो इंडेक्सेशन यहां रुकेगा ना, इसमें इंडेक्सेशन नहीं लगेगा, ये तो शॉर्ट टर्म है, लेकिन जब लॉन्ग टर्म असेट आएगा तो इंडेक्सेशन यहां रुकेगा ना।
हाँ।
ये तो सिंपल वाला क्वेश्चन है। हाँ सर, तो इंडेक्सेशन यहाँ रुकना चाहिए, तो याद रख लेना year of conversion is equal to year of transfer.
यस।
ये देखो मैंने यहाँ पे लिख के भी रखा है, in year of conversion is equal to year of transfer. और फेयर मार्केट वैल्यू 5 लाख रुपए की थी, 1 लाख रुपए का कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन था। कैपिटल गेन निकालना बिल्कुल आसान sir. Full value of consideration 5 lakh rupees minus transfer expenses nil, net consideration 5 lakh rupees, cost of acquisition 1 lakh rupees, तो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आ गया 4 लाख रुपीज का। बोलो पीजीबीपी आएगा कि नहीं? अरे स्टॉक इन ट्रेड सेल हुआ तो पीजीबीपी तो आएगा ना, कितने का आएगा बता सकते हो क्या?
हाँ।
सेल प्राइस 8 लाख रुपीज था, ओरिजिनल कॉस्ट 1 लाख था, फेयर मार्केट वैल्यू 5 लाख था, कितना आएगा जल्दी बोलो।
थ्री
वेरी गुड, बहुत बढ़िया सर।
थ्री लाख का।
3 लाख का आएगा सर, 3 लाख का आएगा, 7 लाख का क्यों नहीं? क्योंकि 7 लाख का आएगा तो सर डबल टैक्सेशन हो जाएगा, और कैपिटल गेन चैप्टर बोलता है डबल टैक्सेशन नहीं होना चाहिए। सर यहाँ पे कॉस्ट प्राइस जो लिया जाता है ये डीम कॉस्ट लिया जाता है, क्यों लिया जाता है? To avoid
Double taxation.
Double taxation. बोलो क्लियर छे?
Yes sir.
चलो एक क्वेश्चन मॉडल में से देखो, इंस्टीट्यूट हमारा चूना कैसे लगाता है। Mister A is the owner of a car. On 1st April 2020, he starts a business of purchase and sale of a motor car. खुद अब कार का मालिक है, फिर बिजनेस भी car, car purchase and car sale का करता है। He treat the above car as a part of stock in trade of his new business. खुद का कार ही पहले लगा दिया उसने दुकान में कि इसको भी बेचने का है। He sells the same as on 31st March 2021 and get the profit of 1 lakh. Discuss the tax implication in the hands of, in his hand. Under the head capital gain. बोलते कैपिटल गेन का बताओ, पीजीबीपी का नहीं चाहिए हमको, खाली कैपिटल गेन एक ही पार्ट बताओ। कैपिटल गेन में tax होगा, मुझे बताओ कैपिटल गेन में ये tax होता है क्या? कार क्या है? कार मूवेबल एसेट है कि इमूवेबल एसेट है?
Personal movable asset.
ये पर्सनल है, मूवेबल एसेट है, इसको कैपिटल गेन में tax भी होता है क्या?
Personal movable asset.
पब्लिक लिख देता है capital asset converted into stock in trade का थियरी लिखकर आ जाता है एग्जाम में।
नहीं।
हाँ, अरे बाबा कार कैपिटल असेट ही नहीं है, हमारा इंस्टीट्यूट उस लेवल पे जाके चुना लगा के आता है। Since car is a personal asset, conversion और treatment of the same as a stock in trade in his business will not be trapped by the provision of section 45 subsection 2. Hence, it is not liable for capital gain.
आगे चलता हूं। X convert his capital asset जो उसने अक्वायर्ड किया था जून 2003 में फॉर 60,000, ये कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हो गया, into stock in trade on March 2020। मार्च 2020 कौन से फाइनेंशियल ईयर में आता है? मार्च 1920 में आता है।
1920.
इसमें कन्वर्जन हुआ है, याद रखना। The fair market value as on date of conversion was five lakh fifty thousand. Very good. He subsequently sell the stock in trade for 6 lakh. Stock in trade को बेचेगा तो पीजीबीपी आएगा 6 लाख एज ऑन जून 2020। जून 2020 तो 2021 में आता है, तो ये हो गया ईयर ऑफ tax और ये हो गया year of transfer. Am I right?
Yes.
Discuss the chargeability of capital gain. वैसे तो उनको दोनों पूछना चाहिए था, लेकिन उन्होंने कैपिटल गेन पूछा है। कोई मुझे पीजीबीपी बता सकता है क्या जो उन्होंने नहीं पूछा? मजाक मजाक में इमीडिएटली पीजीबीपी कितना आएगा? आपके सामने डेटा है।
50,000.
वेरी 50,000 आएगा।
50,000.
Difference between selling price and fair market value is a PGBP, very simple. अब मुझे कैपिटल गेन निकालने के लिए फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन कितना लेना पड़ेगा दोस्तों?
5,50,000.
5,50,000 लेना पड़ेगा। और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन तो अपने पास 60,000 का है ही, तो उसको इंडेक्सेशन लगाना पड़ेगा। अगर मैं 60,000 को इंडेक्सेशन लगाऊंगा तो मल्टीप्लाई बाय 301 करूं क्या?
नहीं.
नहीं, गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि 1920 का इंडेक्सेशन उठाना पड़ेगा साहब। आप 301 करंट ईयर का नहीं ले सकते क्योंकि 1920 में ट्रांसफर हुआ था। तो इन्होंने यहाँ पे पूरा लिखा है, since capital asset is converted into stock in trade during the previous year 2021, it will be transferred under section 247 for the previous year 1920. However, profits arising from above conversion will be chargeable to tax in the AY 21-22 since stock in trade has been sold only in the current year. तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन उसका ये बन जाएगा, क्या बन जाएगा? वैल्यू बन जाएगा। तो ठीक है, किधर तो क्वेश्चन मिलेगा अपने को। इनके क्वेश्चन ढूंढना ना एक चैलेंज ही हो जाता है मेरे लिए। हमारे मॉडल ने ना इस टाइम बहुत सारे क्वेश्चन ना डिलीट कर दिए, बहुत सारे। इलस्ट्रेशन 8 इंपॉर्टेंट है। मिस्टर ए कन्वर्ट्स, कन्वर्ट्स वगैरह आ गया तो समझ लेने का ये चेंज इन थॉट को tax करने वाले भाई। His capital asset acquired for an amount of 50,000 in June 2003, अभी के जैसा ही है, 50,000 को लिया था जून 2003 को, into stock in trade in the November 2016। कौन से ईयर में? ईयर ऑफ ट्रांसफर क्या है?
नवंबर
अरे ईयर बोल, ईयर, ईयर बोलने का।
सिक्सटीन सेवनटीन।
16 17, तो इंडेक्सेशन यहाँ रुकेगा ना, 16 17 का इंडेक्सेशन लेना पड़ेगा ना, अभी 264 लेना पड़ेगा, ठीक है ना।
हाँ।
The fair market value of the asset as on date of conversion is 4,50,000. तो full value of consideration मिल गया आपको, full value of consideration मिल गया 4.5 लाख रुपीस कैपिटल गेन के लिए। The stock in trade was sold for 6,50,000. ओहो, सेलिंग प्राइस भी मिल गया इन सितंबर। तो सितंबर 2020 तो ईयर ऑफ tax आ जाता है यहाँ पे 2021, अपना प्रीवियस ईयर टैक्सेबल हो जाएगा। पीजीबीपी बता दो, come on come on again again, बहुत प्रैक्टिस करवा लिया, पीजीबीपी बता दो।
टू लाख। टू लाख।
पीजीबीपी 2 लाख आएगा, ठीक है ना। अच्छा क्वेश्चन कितना ब्रिलियंट है देखो, क्वेश्चन नहीं बोला कैपिटल गेन निकालो, यहाँ पे क्वेश्चन बोलता है what will be the tax treatment. बहुत इंटेलिजेंट क्वेश्चन है, उन्होंने नहीं बोला compute capital gain compute PGBP. जब उसने पूछा है what will be the tax treatment, तो आपको नहीं लग रहा कैपिटल गेन और पीजीबीपी दोनों बताना पड़ेगा आपको?
हाँ।
इंटेलिजेंट क्वेश्चन है और intelligent question needs to be answered with lot of intelligence. आप इसको कैजुअली नहीं आंसर कर सकते। बच्चे कैपिटल गेन निकाल के आते हैं, इंडेक्स दिखता है ना, ऐसा कुछ टेबल दिखता है तो बावरे हो जाते हैं, कैपिटल गेन खाली लिख कर आते हैं और फिर उनको पास होना होता है। 5 मार्क बोलते हैं, 5 मार्क लिए क्या इजी क्वेश्चन आया था, हाँ आधा क्वेश्चन सॉल्व कर कर आते हैं और नाचते रहते, बोलते एग्जाम्पशन आएगा। द कैपिटल गेन ये सब उन्होंने थ्योरी वगैरह लिख दिया, यहाँ पे पढ़ लेना आप लोग। अपन लोग पीजीबीपी निकाल देते हैं, पीजीबीपी इमीडिएटली आ जाता है सर, उसका जो सेल प्राइस होता है minus deemed cost of acquisition लेना पड़ता है, जो फेयर मार्केट वैल्यू होता है टू अवॉइड डबल टैक्सेशन। तो ये 4.5 लाख यहाँ से माइनस करेंगे, 2 लाख रुपए टैक्सेबल आ गया। 2 मिनट में आपने आप बता दिया था। कैपिटल गेन कंप्यूट करोगे तो कैसे करेंगे सर, 50,000 मल्टीप्लाई बाय, अगर 301 करोगे तो ये सुसाइड है, ये सीसीडीएस में नहीं होता है ऐसा, 301 से मल्टीप्लाई नहीं करना, ये गलत है। तो 50,000 इंटू कितना करेंगे, 264 divide by 109 year of acquisition, क्योंकि 2003 में अक्वायर किया था। कंप्यूट करके बता दोगे क्या इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन कितना आ रहा है? इतना time index cost of acquisition पूछ रहा हूं, मल्टीप्लाई करके तो इतना टाइम ले रहे हो।
One two one one zero one.
हम्म, राइट, ठीक है ना। तो 4,50,000 मल्टीप्लाई बाय, देखो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है ना, मैं रेड कर देता हूँ इसको। इंपॉर्टेंट ये है कि ये 301 नहीं है, यहाँ पे लिख, लिखता भी हूँ नॉट 301। बहुत सारे लोग जोश जोश में 301 लेकर आने वाले हैं, लेकिन ये गलत होता है, ये 264 ही यहाँ पे होना चाहिए। बोलो, बहुत बार बताया मैंने, क्या क्लियर है ये चीज?
Yes sir.
हाँ ये कैपिटल गेन आ गया आपका लॉन्ग टर्म मजेदार कैपिटल गेन, और एक नया कॉन्सेप्ट आप लोगों का खत्म होता, होता है यहाँ पे।
हाँ।
सीएमए मॉडल में देखता हूं अगर कोई क्वेश्चन है तो, और एक बार प्रैक्टिस करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। इजी होगा तो आप कर लेना, डिफिकल्ट होगा तो आप उन लोग करेंगे। चलो, Ali has one thousand, ten thousand shares of X Private Limited acquired as on 15th May 1981. अब जब हम कभी भी असेट इतना पुराना होता है तो हम पहले तो क्या लेते हैं, fair market value as on. अरे जब कोई भी इतना पुराना असेट होता है कौन सा फेयर मार्केट वैल्यू आप ढूंढते हो?
Two zero one, two zero zero one की।
हाँ, तो ये देखो यहाँ पे फेयर मार्केट वैल्यू उन्होंने दिया है सोलह रुपए का, <clears throat> तो बारह रुपए पे उन्होंने अक्वायर किया था। 15 जुलाई 1983 में ही converted 6000 of such shares into stock in trade. अच्छा, कन्वर्जन भी कर लिया है। On that date market value of such share was 15 rupees. Okay. On 1st May 2007 he further converted 2000 shares into stock in trade. अच्छा ठीक है। On such date the market value was 30 rupees. Market value लेना पड़ेगा आपको, full value of consideration. On 17 Feb 2021 he sold all the shares for 225. Brokerage incurred 2%. State the tax treatment. Fair market value उन्होंने दे दिया 16 का। अब हुआ क्या है ना, ये जो अमेंडमेंट हुआ था कन्वर्जन का, अब तुम्हारा मॉडल को ज्यादा ही सेंटी होके क्वेश्चन पूछता है, जरूरत नहीं है। उन्होंने बोला ये अमेंडमेंट 1983 के पहले नहीं था, 1983 के पहले तो लोग चोरी करते थे, तो ये इसने जो कन्वर्जन 1983 के पहले किया हुआ है उसको ये क्लॉज एप्लीकेबल नहीं होता, ये जरूरत नहीं है इसकी, लेकिन अभी लिखा है मॉडल में तो बता दे रहा हूँ, कंफ्यूज नहीं होना है, बरोबर ना। ये देखो ये सेक्शन का एप्लीकेबिलिटी आया हुआ है 1984 में, इतना कौन डिटेल में जाके पढ़ता है कि अभी कौन सा सेक्शन कब इंसर्ट हुआ था।
हाँ।
हाँ, फिर भी उन्होंने बोला है तो ये जो कन्वर्जन है ये टैक्सेबल नहीं होगा। हाँ, लेकिन 2007 में जो कन्वर्जन हुआ है वो टैक्सेबल जरूर जरूर होगा। हम फुल वैल्यू उसकी लेंगे थर्टी रुपीज की, और उसका कॉस्ट लिया जाएगा सोलह रुपया। सर सोलह रुपया क्यों? क्योंकि sir fair market value as on one four two thousand one is higher than fair market value is higher than the cost price. बारह और सोलह विच एवर इज हायर वो लेना पड़ता है। तो उन्होंने वो करके वहां पे कैलकुलेशन करके दिखाया हुआ है। देखो ये टू थाउजेंड इंटू थर्टी सिक्सटी थाउजेंड हो गया, और इन्होंने यहाँ पे सिक्सटीन रुपीज लिया हुआ है, सिक्सटीन रुपीज बारह रुपए में लिया था, लेकिन फेयर मार्केट वैल्यू सोलह था तो सिक्सटीन रुपीज लिया। और उन्होंने फिर जिस साल कन्वर्ट किया था, कौन से साल कन्वर्ट किया था, 2007 में आसपास कुछ कन्वर्ट किया था, तो ये 301 से मल्टीप्लाई नहीं होगा ना भैया, 301 से थोड़ी ना क्या मल्टीप्लाई होगा, वो तो 2007 का सेवन एट का जो इंडेक्स होगा।
नहीं।
तो 2007 8 का इंडेक्स क्या है देखो 129, तो 129 से मल्टीप्लाई हुआ और फिर उसका इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकला और कैपिटल गेन आ गया। फिर सो सर बचे हुए शेयर्स का क्या करेंगे? बचे हुए शेयर्स पहले ओरिजिनल 10,000 लिए थे, फिर 6,000 पहले कन्वर्ट किए थे, और फिर, अ, अ, फिर 2,000 कन्वर्ट किए थे, फिर 2,000 और बचे थे, तो ये बैलेंस 2,000 है। उसको तो एक्चुअल में आपने अभी सेल किया 225 में एज इन्वेस्टमेंट, और उसका ब्रोकरेज भी आपने भरा है, तो ब्रोकरेज वगैरह भर के वो सब माइनस कर दो, ठीक है ना। ब्रोकरेज वगैरह माइनस कर दो और इसका कॉस्ट भी माइनस कर दो, सेम मैनर में ये कैपिटल गेन आ जाएगा। अब जो आपकी ओरिजिनल पीजीबीपी का कैलकुलेशन देखो कैसे होगा। ओरिजिनल जो 6000 शेयर्स आपके पीजीबीपी में थे उसकी सेलिंग प्राइस माइनस कर दो, उसका ट्रांसफर एक्सपेंस माइनस कर दो और उसका कॉस्ट माइनस करो। सर कॉस्ट क्या होता है? फेयर मार्केट वैल्यू। कॉस्ट क्या होता है? फेयर मार्केट वैल्यू, वही माइनस होगा। और जो 2000 शेयर्स आपने अभी कन्वर्ट करके, अब भी कन्वर्ट करके जो बेचे हैं उसका कॉस्ट लेना पड़ता है फेयर मार्केट वैल्यू अभी का। This is date on conversion, fair market value as on date of conversion. समझ रहा है आपको? ये कॉस्ट कॉस्ट नहीं है, fair market value date of conversion का है। पीजीबीपी में 1/4/2001 का कोई कंडीशन नहीं है। कॉस्ट यहाँ पे fair market value as on date of conversion आता है। क्लियर है?
Yes sir.
बस ये इतना है, इन्होंने कैलकुलेट करके दिया हुआ है। तो और एक अपना कॉन्सेप्ट हो गया। I guess, uh, this was, this is very nice concept ना कैपिटल गेन का। बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं समझ में आता कि ये कैसे हुआ है, क्या हुआ है। बाय हार्ट करने के लिए बाय हार्ट कर देते हैं, लेकिन उनको समझ में नहीं आता कि करना क्या होता है। ये डीमैट समझते हो तुम लोग? डीमैट 45 टू ए को फटाफट खत्म कर देते। Do you understand demat? Dematerialise account. एक जमाने में शेयर फिजिकल फॉर्म में हुआ करते थे, अभी डीमटेरियलाइज फॉर्म में होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में होते हैं। तो जब शेयर्स फिजिकल फॉर्म में हुआ करते हैं, समझो मेरे पास इतने सारे शेयर्स हैं, हर एक पेज की मेरा शेयर है, ठीक है ना, तो मुझे पता चलेगा ना इजीली कब कौन सा शेयर मैंने सेल किया है, क्योंकि वो फिजिकल फॉर्म का है। When I purchase, when I sold, I know it. लेकिन जब शेयर्स डीमैट अकाउंट में इंटर होते हैं तो उसको ट्रैक करना डिफिकल्ट हो जाएगा ना कि कौन सा शेयर्स बेचा है मैंने, एंट्री सारी शेयर्स की हो जाएगी। लेकिन जब फिजिकल शेयर्स को डीमैट में कन्वर्ट किया गया, अभी तो आप डीमैट में ही परचेस करके डीमैट में ही सेल करोगे, मैं अभी की बात ही नहीं कर रहा, मैं नाइनटीन नाइनटीज की, 1995 की, 97 की बात कर रहा हूँ, जब डीमटेरियलाइजेशन किया गया था। तो सर जब डीमटेरियलाइजेशन शेयर्स का किया गया था, फिजिकल शेयर्स को डीमैट में कन्वर्ट किया गया था, तो सर, तो सर फिर ये से कैसे करेंगे, हमको कैसे पता चलेगा? डीमटेरियलाइज फॉर्म में अगर हमने कन्वर्ट नहीं किया तो हमको कैसे पता चलेगा कि कौन सा शेयर कभी बेचा है, क्योंकि ट्रैक नहीं रहेगा। तो उन्होंने बोला फीफो मेथड फॉलो कर देना, पता नहीं चलता तो फीफो मेथड फॉलो कर देना, इत-, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फाइनल में आके इसका डिटेल पढ़ना कैसे ऑपरेट होता है, लेकिन मैं बता रहा हूँ फीफो मेथड, समझा ना। जो डीमैट अकाउंट में फीफो आया है, डीमैट अकाउंट में जो पहले आया हुआ है वो पहले बि-, बिकेगा, पहले आपने कौन सा परचेस किया वो इंपॉर्टेंट नहीं है, डीमैट अकाउंट में जो पहले आया पहले उसको बेचा ऐसे मानना पड़ेगा और उसके हिसाब से कैपिटल गेन कंप्यूट करना पड़ेगा। तो FIFO method, first in first out, सुना है आप लोगों ने, ठीक है, ओके। तो इतना इसके लिए ठीक है, इससे ज्यादा इस लेक्चर में बात नहीं करते। 9:34 हुआ है, 9:40 को लॉग इन करो, ओके।